नमस्कार, FoodCravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है मसाला पाव। मुंबई के जैसा स्ट्रीट स्टाइल मसाला पाव कैसे बनाना है ये आपको मैं आज बताऊंगी। तो बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है और झटपट बनके तैयार हो जाती है और खाने में भी उतनी ही लाजवाब है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करो। तो इसके लिए हमें चाहिए बारीक कटा हुआ प्याज, यहाँ पे मैंने दो प्याज लिए हैं। बारीक कटा हुआ टमाटर, यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं। एक शिमला मिर्च ली है, उसको भी अच्छे से काट लिया है। एक बॉयल पोटैटो लिया है और लहसुन और अदरक की पेस्ट यहाँ पे हमने ली है। अब हम एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल के अच्छे से गर्म होने पर हम उसे डाल देंगे ज़ीरा। ज़ीरा डालने के बाद हमें उसमें डालना है ऑनियन, और ऑनियन को हमें यहाँ पे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है ताकि जो उसका रॉनेस है वो चला जाए। उसका गोल्डन कलर आने के बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक की पेस्ट और इसको अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए चला लेंगे। फिर इसमें डालना है हमें शिमला मिर्च। शिमला मिर्च के लिए भी एक मिनट के लिए पका लेंगे। फिर इसमें डालेंगे टमाटर बारीक कटा हुआ। टमाटर को भी अच्छे से पका लेना है सॉफ्ट होने तक। यहाँ पे हमारा टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें एक पोटैटो ऐड करेंगे। फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, आधे छोटे चम्मच धनिया पाउडर, और यहाँ पे मैंने यूज़ किया है दो चम्मच पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाला जो है वह बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो आपको उसमें यहाँ पे ज़रूर डालना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने से ये सब मसाले सब्जियों के साथ अच्छे से मिल जाते हैं। फिर इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू का रस बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ज़्यादा डालने से ये फिर खट्टा हो जाएगा। तो बहुत कम ऐसा नींबू का रस हमें यहाँ पे डालना है। फिर इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी। पानी डालने से सब्जियाँ और मसाले अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। फिर इसको हमें तीन से चार मिनट के लिए पका लेना है और फिर डाल देंगे हम इसमें हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद ये देखो बहुत ही अच्छा कलर यहाँ पे आया है सब्ज़ी को। तो हमारे यहाँ पे पाव भाजी की है वो मसाला पाव की सब्ज़ी जो है बन के एकदम रेडी है। अब हम एक तवे पे डाल देंगे बटर, उसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और हरा धनिया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम रख देंगे पाव। पाव को हमें बीच में से काट लेना है और इसको अच्छे से पका लेना है एक साइड से। फिर इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी अच्छे से पका लेंगे। फिर इसमें हम जो हमने भाजी बनाई थी वो ऐड कर देंगे। दोनों साइड से अच्छे से इसको स्प्रेड करना है और फिर हम इसको बंद कर देंगे। और यहाँ पे जो है हमारा मसाला पाव जो है वो बन के एकदम रेडी है। आप इसको आज स्नैक्स के टाइम बना के भी खा सकते हो, मॉर्निंग के टाइम ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हो। एकदम टेम्पटिंग ऐसी रेसिपी है और झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो आप इस रेसिपी को तो ज़रूर ट्राई करो। So thanks for watching my recipe.